हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं अंशु शुक्ला आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग CTET previous year question paper two वाला जो है आपका दिसंबर 2019 का, उसका हम लोग ज्योग्राफी वाला सॉल्व करेंगे, जिसमें हम लोगों ने जो हिस्ट्री के क्वेश्चन थे वो हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं और आज हम लोग ज्योग्राफी का पोर्शन सॉल्व करेंगे। ज्योग्राफी के जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं उन सबको इसमें ऐड किया गया है और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, निम्नलिखित में से कौन भ्रंशोत पर्वत हैं? ठीक है, तो पहले तो आप भ्रंशोत पर्वत जान लीजिए कि भ्रंशोत पर्वत होते क्या हैं। तो इन पर्वतों का निर्माण पृथ्वी के ऊपरी सतहों पे भ्रंशन, ठीक है, भ्रंशन के द्वारा भूभाग के ऊपर उठने अथवा बहुत बड़े भूभाग के टूटकर ऊर्ध्वाधर रूप से विस्थापित होने से होता है। अब कैसे होता है, तो ये देखो, मान लो जैसे ये पृथ्वी है, ठीक है, और इसका कुछ भाग ऊपर उठ गया, मान लो ये इस तरीके से, ठीक है, ये तो ये भाग हमारा नीचे धंस गया, ठीक है, जब ये भाग इस तरफ के भाग हमारे नीचे धंस गए तो ये वाला भाग ऊपर उठ गया, तो इसी को हम लोग बोलते हैं भ्रंशोत। ठीक है, तो इसका जो हमारा सही जवाब हो जाएगा वह आपका हो जाएगा वॉसजेस पर्वत। वॉसजेस पर्वत जो है वह हमारा भ्रंशोत पर्वत का उदाहरण है और ये कहाँ स्थित है, तो ये भी ध्यान रखना, ये हमारा फ्रांस में स्थित है। अब इन पर्वतों की बात कर लेते हैं, तो हिमालय पर्वत हमारा कैसा पर्वत है, वलित पर्वत है, ये भी आप लोग ध्यान रखना। और अपलेशियन पर्वत ये भी हमारा वलित पर्वत है, ठीक है। और यूराल पर्वत ये भी हमारा वलित पर्वत है, ठीक है। और जो यूराल पर्वत है ये हमारा कहाँ पड़ता है, तो यूराल पर्वत हमारा रूस में पड़ता है, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखना। और अपलेशियन पर्वत हमारा पड़ता है उत्तरी अमेरिका में पड़ता है, ठीक है, तो ध्यान रखना, ये तीनों हमारे वलित पर्वत हैं। और जो हमारा इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह वॉसजेस पर्वत हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, ठीक है। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिनों में पूरा करता है और लगभग इतने ही समय में वह अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा करता है, ठीक है। तो अब विकल्प देख लेते हैं, तो क्या है, ए और बी दोनों सही हैं और बी सही व्याख्या है ए की, तो यही हमारा इसका सही जवाब हो जाएगा। कैसे, तो देखो, चंद्रमा का जो अक्ष है वह 27 दिन 7 घंटे 43 सेकंड में एक चक्कर पूरा करता है, ठीक है, और यह अवधि उतनी ही है जितनी वह पृथ्वी की एक परिक्रमा करने में लेता है, और इसी के कारण पृथ्वी की सतह से एक समय में केवल उसका 59% भाग ही हमें दिखाई देता है। किसका, चंद्रमा का। तो इसका जो हमारा सही जवाब हो जाएगा वह ए और बी दोनों सही हैं और बी सही व्याख्या है ए की। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कायंत्रित शैल के बारे में दिए गए ए, बी और सी कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सबसे पहले हम शैलों के बारे में जान लेते हैं। शैल हमारी कितने प्रकार की होती हैं, तीन प्रकार की शैलें होती हैं। कौन कौन सी, आग्नेय शैल, ठीक है, और अवसादी शैल ठीक है, और कायांतरित शैल, ठीक है, ये तीन प्रकार की शैलें हो गई हैं। और अग्नाशय शैल भी हमारी दो प्रकार की होती हैं, जैसा कि आपका एनसीईआरटी में दिया है। कौन कौन सी? अंतर्भेदी, ठीक है, अंतर्भेदी और बहिर्भेदी। तो कभी-कभी इसके भी उदाहरण पूछ लेता है कि अंतर्भेदी का उदाहरण कौन सी शैल है और बहिर्भेदी का उदाहरण कौन सी शैल है। तो अंतर्भेदी है वह हमारी ग्रेनाइट है और बहिर्भेदी है बेसाल्ट है। बा से बहिर्भेदी, बा से बेसाल्ट, ठीक है। अब शैलों के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। अब जरा हम अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि आग्नेय और अवसादी शैल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या है? कायांतरित शैल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में पिघलकर द्रवित मैग्मा बनाते हैं, ये भी सही है। संगमरमर एक कायांतरित शैल है, ठीक है, तो ये भी सही है। तो इसका जो हमारा सही जवाब हो जाएगा वह हमारा हो जाएगा ए, बी और सी, तीनों सही हैं, क्योंकि ये तीनों ऑप्शन सही दिए गए हैं, ठीक है। क्योंकि अब आग्नेय शैल द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है, तो इस प्रकार बने शैल को हम लोग क्या कहते हैं? आग्नेय शैल कहते हैं। और आग्नेय शैल को ही हम लोग प्राथमिक शैल भी कहते हैं, तो ये आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। आग्नेय और अवसादी शैल जब उच्च ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। और कायांतरित शैलों के उदाहरण कौन-कौन से होते हैं? तो चिकनी मिट्टी, ठीक है, चिकनी मिट्टी स्लेट में परिवर्तित हो जाती है, चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है, तो ये भी आप लोग ध्यान रखना। और अवसादी शैल क्या होती हैं? तो शैल लुढ़क कर, चटक कर तथा एक दूसरे से टकराकर छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाती हैं और इन छोटे कणों को अवसाद कहते हैं, ठीक है। और जब यही अवसाद दबकर एवं कठोर होकर सेल की परत बनाते हैं तब इन्हें हम लोग अवसादी शैल कहते हैं, ठीक है। जैसे कि बलुआ पत्थर, यह अवसादी शैल का उदाहरण हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले उल्का पिंड वायु <coughs> सॉरी वायुमंडल के किस परत में आने पर जल जाते हैं, ठीक है। तो पहले तो आप लोग पर, परतें समझ लो कि कितनी परतें होती हैं। तो पांच परतें होती हैं। कौन कौन सी? सबसे नीचे आपकी क्षोभ मंडल होती है, ठीक है, फिर समताप मंडल होती है, फिर मध्य मंडल, ठीक, फिर बाह्य और फिर आपका बहिर होता है, सबसे लास्ट में बहिर, ठीक है। अब क्षोभ मंडल की विशेषता जान लो तो क्षोभ मंडल में आपकी वर्षा होती है, कोहरा होता है, ओला वर्षण होता है, ये क्षोभ मंडल में होता है। और समताप मंडल में क्या होता है? तो हवाई जहाज उड़ते हैं, ठीक है, और ओजोन की परत पाई जाती है जो सूर्य से हमारी रक्षा करती है, सूर्य की किरणों से, ठीक है। फिर मध्य मंडल आता है, मध्य मंडल में ही हमारे उल्कापिंड जलने लगते हैं, ठीक है। फिर आता है आपका बाह्य मंडल। बाह्य मंडल में क्या होता है? ये रेडियो संचार के लिए उपयोगी है बाह्य मंडल। और बहिर्मंडल, तो बहिर्मंडल में वायु की पतली परतें पाई जाती हैं, हल्की गैसें पाई जाती हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस परत में हल्की गैसें पाई जाती हैं, तो बहिर्मंडल में हल्की गैसें पाई जाती हैं। कौन सी? जैसे आपकी हाइड्रोजन हो गई, हीलियम हो गई। तो समझ गए होंगे आप लोग परतों के बारे में। तो इसका जो हमारा सही जवाब हो जाएगा, उल्का पिंड किस परत में आकर जलने लगते हैं? तो मध्य मंडल में आकर जलने लगते हैं। आगे बढ़ते हैं।
ऋतु प्रवास जुड़ा हुआ है? तो ऋतु प्रवास लोगों के आवागमन से जुड़ा हुआ है। जब किसी मौसम में लोग एक स्थान छोड़कर दूसरे अनुकूल स्थान पर रहने लगते हैं तथा मौसम बदलते ही पुनः उस स्थान पर जाकर रहने लगते हैं, तो इसी मौसमी स्थानांतरण को हम लोग ऋतु प्रवास कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। स्थायी पवनों के संबंध में ए और बी कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर स्थायी पवनों की बात चल रही है। सबसे पहले जान लो पवनें होती कितने प्रकार की हैं। जैसा कि आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, पवनें आपकी तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है स्थायी, ठीक है, और एक होती है आपकी मौसमी, ठीक है, और एक तीसरी क्या होती है? स्थानीय। ठीक, समझ गए? तीन प्रकार की पवनें होती हैं, स्थायी पवन होती है, मौसमी और स्थानीय पवनें होती हैं। ठीक है, तो स्थायी पवनें, ये पवनें वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती हैं। ठीक है, और स्थायी पवनों के उदाहरण क्या हैं? तो पश्चिमी एवं पूर्वी इनके उदाहरण हैं स्थायी पवनों के, तो ये दोनों हमारे सही हो जाएंगे। ठीक है, अब मौसमी पवनें क्या होती हैं तो ये जान लो। तो विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती हैं। कौन सी पवनें? मौसमी पवनें, ये ध्यान रखना, विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती हैं। उदाहरण इनका क्या है? तो भारत में मानसूनी पवनें, ये मौसमी पवनों का उदाहरण है। अब स्थानीय पवनें क्या होती हैं तो ये जान लो। स्थानीय पवनें वो होती हैं जो किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती हैं। ठीक है, उनको हम लोग स्थानीय पवनें कहते हैं। जैसे अब स्थानीय पवनों के उदाहरण समझ लो, लू हो गया, ठीक है, स्थल समीर, समुद्र समीर, ये हमारे स्थानीय पवनों के उदाहरण हैं। ठीक है, तो इसका जो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा। ए और बी दोनों सही हैं। ये स्थायी पवनों के बारे में ये बिल्कुल सही हैं, क्योंकि स्थायी पवनें वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती हैं और पश्चिमी पवनें व पूर्वी पवनें स्थायी पवनों के उदाहरण हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पे। ब्राजील के कैंपोस, कंपास और वेनेजुएला के लानोस उदाहरण हैं। तो हमें ये बताने हैं कि ये वन किन चीज़ों, ये घास स्थल किस चीज़ों के उदाहरण हैं। तो सबसे पहले समझ लो, जैसा कि आपकी एनसीईआरटी में दिया गया है कि प्राकृतिक वनस्पति तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की। कौन कौन से? एक तो आपका वन हो गया, ठीक है, दूसरा घास स्थल हो गया, ठीक है, तीसरा कांटेदार झाड़ियाँ हो गई। ठीक है, ये आपका एनसीईआरटी में दिया हुआ है। अब यहाँ पे घास स्थल की बात की गई है तो हम लोग घास स्थल के बारे में जानेंगे। ठीक है, घास स्थल भी आपके दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक आपके होते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल और एक होते हैं आपके उष्ण कटिबंधीय घास स्थल। अब पूछा गया है ब्राजील के जो कैंपोस और वेनेजुएला के लानोस किसके उदाहरण हैं? तो ये हमारे उष्ण कटिबंधीय घास स्थल के उदाहरण हैं। ठीक है, दो तो ये हो गए, एक और ध्यान रखना, अफ्रीका का सबाना भी उष्ण कटिबंधीय घास स्थल के उदाहरण है। तो उष्ण कटिबंधीय घास स्थल के तीन उदाहरण हैं, ये आप लोग ध्यान रखना। ठीक है, कौन कौन से? एक तो आपका ब्राजील के कैंपास हो गया, दूसरा वेनेजुएला के लानोस हो गया और तीसरा अफ्रीका का सबाना हो गया। अब हम शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल की बात कर लेते हैं कि शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल कौन कौन से होते हैं, तो नोट कर लो आप लोग। अर्जेंटीना का पंपास हो गया, ठीक है, उत्तरी अमेरिका का प्रेरी, ठीक है, दक्षिणी अमेरिका का वेल्ड, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का डाउन्स और मध्य मध्य एशिया का क्या हो जाएगा? स्टेपी। ये आपके शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल हो गए। ठीक है, और इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे। जलवायु के संबंध में कथन ए और बी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। जलवायु वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन है। ठीक है, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन नहीं है। यह एक विशाल क्षेत्र में लंबे समयावधि में मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग ही जलवायु है। ठीक है, तो इसलिए यह हमारा गलत हो गया। किसी स्थान की जलवायु सिर्फ उसकी ऊंचाई तथा उच्चावच पर निर्भर करती है, ये भी गलत हो गया क्योंकि किसी स्थान की जलवायु ऊंचाई अथवा उच्चावच के साथ साथ तापमान, वायुमंडलीय दाब, पवन, आर्द्रता तथा वर्षण जैसे कारकों पर भी निर्भर करती है। तो इसीलिए ये हमारे दोनों गलत हैं। इसका जो सही जवाब हो जाएगा ए और बी दोनों नहीं, ए और बी दोनों गलत हैं, डी वाला हमारा सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। दिए गए लक्षण ए और बी के आधार पर ऊर्जा स्रोत की पहचान करें। यह एक परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। यह ऊर्जा स्रोत तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हमारा ऑप्शन बी, प्राकृतिक गैस। अब देखो, प्राकृतिक गैस उन्हीं स्थानों पर मिलती है जहां से खनिज व तेल मिलता है। ठीक है, तो वही बोला गया है, यह एक परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, तो यह हमारा प्राकृतिक गैस हो जाता है। और यह ऊर्जा स्रोत तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है, यानी जहां भी आपका खनिज व तेल मिलता है वहां पर आपकी प्राकृतिक गैस पाई जाती है। ठीक है, तो ये आप लोग ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। भारत का शोध संस्थान मैत्री कहाँ स्थित है? तो मैत्री हमारा कहाँ स्थित है? अंटार्कटिका में। मैत्री के अलावा एक और आप लोग ध्यान रखना, दक्षिण गंगोत्री। और ये मैत्री कब स्थापित किया गया था? तो 1988 में। और ये क्यों स्थापित किया गया था? तो ध्यान रखना, जीव विज्ञान, पृथ्वी विज्ञान, ठीक है, और वातावरण विज्ञान और मौसम विज्ञान और शीत क्षेत्र में इंजीनियरिंग, संचार, ठीक है, मानव फिजियोलॉजी एवं चिकित्सा क्षेत्रों में अनुसंधान हेतु यह स्थापित किया गया था। मतलब इन सब चीज़ों में अनुसंधान करने के लिए यह मैत्री स्थापित किया गया था। और कब स्थापित किया गया था? 1988 में स्थापित किया गया था। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन खनिज के संदर्भ में सही नहीं है? तो ये आप लोग ध्यान रखना, यह प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाले पदार्थ हैं, तो ये हमारा सही है। इनका एक निश्चित रासायनिक संगठन होता है, तो ये भी सही है। ये विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में निर्मित होते हैं, तो ये भी सही है। सभी खनिज अधात्विक होते हैं, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि कुछ खनिज धात्विक धात्विक होते हैं और कुछ अधात्विक होते हैं, तो इसलिए हमारा डी वाला गलत हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, भारत के किस क्षेत्र को छोटा तिब्बत कहा गया है? तो ये तो सबको पता होगा कि किस क्षेत्र को छोटा तिब्बत कहा गया है, तो लद्दाख को छोटा तिब्बत कहा गया है। और लद्दाख हमारा ठंडा रेगिस्तान है, ठीक है, और सिंधु नदी लद्दाख से होकर बहती है, ठीक। और लद्दाख को हम लोग खा पा चान भी कहते हैं। खा, ये आपका एनसीईआरटी में लिखा है, खा पा और चान भी कहते हैं, किसे? लद्दाख को कहते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, लद्दाख में प्रसिद्ध मठ कौन कौन से हैं? हेमिस मठ, थिकसे मठ और से एवं लामायुरु। कौन कौन से? से एवं लामायुरु, ये आपके लद्दाख के मठ हैं, लामायुरु। तो ये भी आप लोग ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रायद्वीपीय पठार का लक्षण नहीं है? कौन सा प्रायद्वीपीय पठार का लक्षण नहीं है? चलो, यह उत्तरी मैदान के दक्षिण में स्थित है, ये भी सही है। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है, ये भी सही है। यहाँ कोयला एवं लौह अयस्क जैसे खनिजों की प्रचुरता है, ये भी सही है। इस पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली महानदी और कृष्णा नदियाँ मौजूद है, तो ये हमारा गलत है। तो क्यों गलत है? तो देखो, जैसे ये आपका प्रायद्वीपीय पठार हो गया, ठीक है, इसमें क्या बोला है? महानदी, और ये आपका पूरब हो गया, ठीक, ये आपका पश्चिम हो गया। तो जो महानदी और कृष्णा है ये पश्चिम की तरफ ना बहकर ये पूरब की तरफ बहती हैं, ठीक है, और आंध्र प्रदेश में डेल्टा बनाती हैं, तो इसलिए हमारा ये गलत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अफ्रीका के बारे में सही है? तो कौन सा कथन अफ्रीका के बारे में सही है? अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा अफ्रीका कुछ ऐसे ऐसे करके बना हुआ है, ठीक है, तो ज़्यादातर इसका भाग जो है वह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, तो इसलिए हमारा ये गलत हो जाएगा। यह यही एक ऐसा महाद्वीप है जिससे कर्क, विषुवत और मकर रेखाएं गुजरती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, गोबी मरुस्थल इस महाद्वीप में स्थित है, तो गोबी मरुस्थल यहाँ नहीं स्थित है। गोबी मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो ये आप लोग ध्यान रखना, मंगोलिया और चीन के मध्य में स्थित है गोबी मरुस्थल, तो इसलिए हमारा ये भी गलत हो जाएगा। इसके पश्चिम में यूराल पर्वत जो इसे एशिया से अलग करता है, ठीक है, तो इसके पश्चिम में नहीं है, ये यूरोप के पश्चिम में यूराल पर्वत है, तो इसलिए हमारा ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका जो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा वह ऑप्शन बी, यही एक ऐसा महाद्वीप है जिससे कर्क, विषुवत तथा मकर रेखाएं गुजरती हैं। आगे बढ़ते हैं। भारत के दक्षिण भागों विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में शरद ऋतु में वर्षा होती है, क्योंकि, तो क्यों वर्षा होती है ये पूछा गया है। तो पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर बहती हैं, ठीक है, तो इसीलिए दक्षिणी भागों में विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में वर्षा होती है। अब पवनें किधर से आती हैं तो ये भी आप लोग ध्यान कर लो। जैसे कि ये आपका दक्षिण भारत हो गया, ठीक है, यहाँ पे आपका तमिलनाडु हो गया, ये आपका आंध्र प्रदेश हो गया, ठीक है, और ये आपका पश्चिम बंगाल, तो पवन पश्चिम बंगाल हो गया, वो पश्चिम बंगाल यहाँ पे, यहाँ पे बांग्लादेश हो गया, त्रिपुरा, मिजोरम, तो पवनें यहाँ से आती हैं, स्थल भागों से लौट कर आती हैं, ठीक, फिर यहाँ पर वर्षा करती हैं आके, तो इसीलिए हमारा पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर बहती हैं, ये हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो साथियों आज के लिए बस इतना, ठीक है, और इसका जो आपका पेडागोजी और पॉलिटी का पार्ट रह गया वो आपको कल अपलोड कर दिया जाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए।